पंचकूला के अमरावती में एक रेस्टोरेंट में भयानक आग लगने का मामला सामने आया है। आग इतनी भयानक थी कि कई घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। पंचकूला के अमरावती में स्थित रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट के टॉप फ्लोर पर अचानक आग लग गई, जिसके बाद आसपास के क्षेत्र में हड़कंप मच गया और इसकी सूचना पाकर पुलिस विभाग और दमकल विभाग की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची। कई घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया, लेकिन आग इतनी भयानक थी कि मॉल के रेस्टोरेंट में पड़ा सारा सामान जलकर राख हो गया। आग लगने के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है। कयास लगाए जा रहे हैं कि शॉर्ट सर्किट के चलते यह आग लगी हो सकती है, लेकिन इसको लेकर अभी जांच चल रही है। इस आग में आसपास के क्षेत्र को प्रभावित होने से बचाया गया। दमकल विभाग की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची और कई घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। आपको बता दें कि यह आग रेस्टोरेंट के टॉप फ्लोर पर लगी थी और आग इतनी भयानक थी कि कई किलोमीटर दूर से भी इसका धुआं देखा जा सकता था। लोगों को सुरक्षित करने के लिए आसपास के क्षेत्र को खाली करवाया गया ताकि किसी तरह के और नुकसान न हो सके, लोगों को सुरक्षित किया जा सके। पुलिस प्रशासन द्वारा मौके पर पहुंचकर नुकसान का जायजा लिया जा रहा है और आग के कारणों की भी जांच की जा रही है।